नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अठाइस एक और दो मार्च मकर रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आप से भी के लिए एक बहुती अच्छे खबर लेकर आए हैं जिहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आपको रक्षा कर रहा है स्यम देवों के देव महादेप जिहां दोस्तों और आप से जो जलता है वह हो जाएं बहुती शावधान क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले दोस्ते तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुती बड़ी घटना होने वाली है जहां दोस्तों जिनने अगर आप सुन लेंगे तो दोस्तों आपके भी होस उड़ जाएंगे आप सभी को बता दें कि दोस्तों यह शमय आने वाले दोस्ते तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो भी आपके दूसुमन है जो भी आपको पिछले समय बहुती ज़्यादा परेशान किये हैं जिनने दोस्तों आपको जीने की महुलत तक भी नहीं दी जिनसे आप अपने जीवन की भीख मांग रहे थे जिनके कारण दोस्तों आपने बहुत सारी जीवन काल में किलते भरी जिन्दिगी जीए हैं अपने खुशियों को त्याग दिया जिनके लिए आपने जीवन काल में जिन पर सबसे ज़्यादा विश्वास किया है दोस्तों उन लोगों ने आपको बहुती ज़्यादा धोखा दिये हैं लेकिन दोस्तों आप ये घटन मिलने वाले हैं जिहां दोस्तों और यह सजा स्वें भगवान महाकाल उन शवी लोगों को देने वाले हैं और दोस्तों इनकी सबसे बड़ी सजा होगी आपकी तरकी आपकी कम्याबी और आपकी मिलने वाले खुश खबरी जिहां दोस्तों अब भगवान महाकाल आपको आने वाले 2-3 दिनों के अंदर बड़े-बड़े खुश खबरियां देंगे बड़े-बड़े सफलताएं देंगे और बड़े-बड़े काम्याभी जब आपके हाथों पर देंगे तो दोस्तों यह लोग रोएंगे आपके खुश खबरी को देखकर यह लोग बहुत ज़्यादा जिहां दोस्तों परन्तु दोस्तों आप से भी को बता दें कि आने वाले दोस्ते तीन दिनों के अंदर आपको भी सांत नहीं बेठना है जिहां दोस्तों दोस्ते तीन दिनों के अंदर भगवान महाकाल का आशिरवात आप से भी के जीवन काल पर चलने वाले हैं बहुत सारे खुश खबरियां मिलेंगे एसे बहुत सारे बड़े बड़े बदलाब होंगे और दोस्तों यह समय आपको बहुत ही ज़्यादा सतरक और साबधान भी राना होगा क्योंकि दोस्तों दूसों है तो वह कोई ना कोई सड़ी अंतर जरूर रचेंगे वे दोस्तों आपकी काम्य अभी देखने ही पाएंगे एसे में दोस्तों दोस्ते तीन दिनों के अंदर आपको कौनशी विशेश शाबधानिया रखने होंगे कौनशी बड़ी खुश खबरियां मिलने वाले हैं शाती दोस्तों यह समय आपको कौनशी वक्त उपाय करने हैं जिने एक मातर कर लेने से दोस्तों आप सभी के जीवन काल में इतना बड़ा परिवर्तन होगा कि दोस्तों उन जलने वाले लोगों से भी आपको छूटकारा मिलेगा साथी महाकाल इस उपाय से पहुती जादा प्रसन होगे तो दोस्तों इन उपायों को जरूरी किजिएगा जहां दोस्तों और सभी पातें इस वीडियो में गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है इन्हें अंतक देखिएगा उसे पहले दोस्तों जो भगवान महाकाल के सच्छे वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराशा लाइक अवश्य करें और कमेंड बॉक्स में तीन बार जय महाकाल, जय महाकाल, जय महाकाल जरूलिक देए भगवान महाकाल का नाम एक मंतर से कम नहीं है महाकाल आपके सभी संकाटों से मुक्ती दिलाएंगे कोई यहां आप सभी को मिलेंगे सुरुवात करते है भगवान शिर्कृष्ण जी के अच्छे विचार से एक अच्छे ग््यान से जोकि दोस्तों आपको इन दोनों में एक इकछा सक्ति जागरित होगी कि एक बार ठाकूर जी और राधारानी रास के वाज निधिवन से वापिस आ रहे थे आते आते आचाना ठाकूर जी के नजर राधारानी के चर्णों पर पड़ी राधारानी के चर्णों में ब्रज रज लगी हुई थी यमुना किनारे पहुँचकर ठाकूर जी ने राधारानी से कहा कि सिरू जी आपके चर्ण में ब्रज रज लगी है आप यमुना जल में अपने चर्ण धोली जी राधारी ने साफ मना कर दिया बार बार ठाकूर जी चर्ण धोने को कहते रहा राधारानी मना कर दिती जब ठाक जीका अच्छे ज्यान से शामत हैं तो दोस्तों वीडियो को प्याराशा लाइक अवश्य कर दें और इनके रिलिग दें जैस्ष्री कृष्ण राधे राधे तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर भगवार महाकाल आप से विक जाए और दोस्तों भगवान महाकाल प्रशन हो जाए और दुस्वनों से भी आपको मुक्ती मिल जाए और दोस्तों कौन से उपाए आपको करना चाहिए इनके बारे में भी बात करेंगे तो दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से दोस्तों आज ग्रह गोचर आपके ल विदियों में भी आस्था बढ़ेगी साथ अपनी योजना को क्रियामेंद करने का उचित समय है अपने योगता को पाचाने आज आपके साथ कुछ एसी सुखत घटना होगी जिसे आप खुद भी आस्थ चकीत रह जाएंगे घर में महमानों की आवाज आहे रहेगी तहा घर के रख रखाव समन्दी वस्तों की शोपिंग भी होगी दोस्तों आपका ग्रह गोचर बहुती अनकुल बना हुआ है सिर्फ उचित समय पर उचित निर्ने लेने की जुरत है यह समय आप जितना परिश्रम करेंगे उसे के आनुरूप आपको उचित परनाम भी हासिल हो पर पटी समन्दी कोई रुका हुआ काम बन जाने से शुकुन और रहत मिलेगी परिवार के साथ धार्मी गात्रा समन्दी प्रोग्राम भी बन शकता है इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दोने में कुई शाब्धानिया भी देख कर चलनी होगी कोई भी नकारत में प्रस पांती से काम लें ध्यान रखें कि कोई वीती हुई नकारत में बात आपका आज भी खराब कर सकता है इसलिए वर्तमान गत्य विद्यों पर ही ध्यान दें तक खुद को वैस्त रखें विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर और अधिक ध्यान देने की जौरत है लाप बना कर रखें अपने व्यक्तिकत गतवीदियां किसी के समख्ज भी जाहिर ना करें आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकती है परिवार के किसी सदस्य के नकारत में वहवार से तनाव रहेगा पंदू डांट फटकार की वज़ाई दोस्ताना वहवार रखकर समझाने का प्रयाश करें कारे छेतर पर अपनी उपस्ति अनिवार रखें ता अपने योजनाव को शारवजनिक ना करें आपका अपना ही कोई कर्मचारी आपके योजनाव को लिक भी कर सकता है यह समय अपने काम के परती और अधिक मनन चिंतन करने की ज़रत है दोस्तों इन तीन दिनों का शमय आपके लिए बहुती सा करतमक रहेगा ता आप खुद को उर्जवान महसूश करेंगे गर में कोई मांगली कारे समयनी योजना बनेगी ता परिवार और समाजी गर्ति विदियों में आपका विशेश योगदान रहेगा आय और वे में संतुलिद बना रहेगा अपने वेबसाइक पर्ति देतियों की गर्ति विदियों के पर्ति बिल्कुल ही लापारवाही ना करें आपकी समझ और सुजबूज से कारस्तल पर लिए गए ठोस निलने बहतरिन शावित होंगे और काम याभी भी मिलेगी अपने काम करने का तरीका किसी को शेयर न करें वह आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो स्वास्त ठेक रहेगा वलते मोसम की वज़े से सुष्टी हावी हो सकती है माईलाये अपने स्वास्त के पर्ति विश्यस रूप से सजग रहें अपने खान पान और दिन चार्या की पर्ति लापारवाही बिल्कुल ना करे और सकार्तमां दिश्टिकोन बना कर रखें। पत्र शीविलिंग पर चड़ाएं। इससे दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी।